नमस्कार, स्वागा थे हैं आप सभी का एक बार पुना टार्विता लोग ओनलाइन इस्ट्यूट में, मैं गौर्वनरियन बड़ी मात्वोंट परिक्षा, हार एक युबा के जो प्रतियोगी छात्र है उसके दिल में, उसके दिमाग में एक ख्याल रहता है कि उसको इलावाद या किसी और सहर में रहकर एक अच्छा पद गरहन करना है, चाये वो HDM का हो, चाये नायाब तैसिलदार का हो, या फिर अनकोई पद हो, ठीना प्रिसासनिक पद, और इस प्रिसासनिक पद को आपको दिलाने के लिए हमारी संस्ता पूंड रूप से प्रति किये जा रहे हैं, और इस वेज की खास्यते हैं, कि इसमें प्रारमिक परिक्षा, जिसको आप प्रिलिम से बोलते हैं, उसके तैयारी अलग फैकल्टी के माद्यम से कराई जाएगी, और मैंस के परिक्षा के लिए दिल्ली या अन्य सहरों, उसकी जो भी अच्छी फैकल्ट या कोई भी अन्य पद, प्रिशाशनिक पद को आप गिरहन कर सके, तो यदि आप इस वेज में एडविशन लेना चाहते हैं, और एक अच्छी टीम के साथ, मजबूती के साथ, तैयारी करना चाहते हैं, तो हमारा नंबर है, और इस नंबर है, जो नंबर है हमारा, 9918000454, इस नंबर पर आपको केवल PCS इंडरी लेकर सेंड कर देना है, हमारे काउंसलर्स आपको कांटेक्ट करेंगे, आप से बात करेंगे, और आपको एडविशन की पिरक्रिया क्या है, कितनी फीस होगी, कब से बैस संचलेत होगा, इस सारी की सारी पिरक्रिया आपको बता दी अगर मैं अपनी बात करूँ, तो सायथ पहचानते होगे, नहीं पहचानते हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो मेरा नाम गौरम नरंजन है, और मैं आपको जोगरफी का पड़ाओंगा, जोगरफी, इंबारमेंट और यूपी स्पेसल, ठीक ना, चलिएगा, तो अगर हम देखें, तो आपने हमारा पिछला वीडियो देखा होगा, जिसमें हमने एक बड़ा मात्तपून टॉपिक पड़ाया था, आर्थिक भूगोल से, ठीक ना, आर्थिक भूगोल से हमने आपको टॉपिक पड़ाया था, भारत में, भारत की जो भूकरविक सनचना है, उसका ह अध्यान कराये था और चटणों के बार थे में अध्यान किया था उसीके आंग इब ढटे हैं लोग और उसी के आंगे बड़ते हैं अब एक आधर नया्या तॉपिक देखते हैं आप और जो नया टॉपिक हमारा इस टॉपिक का नाम है भारत के खनिज संसाधन आज हम बात करेंगे भारत के खनिज संसाधन पर और हम बात करें भारत के खनिज संसाधन पर तो पहला प्रिश्ण तो यही बनता है और लोक सिवायूक के साथ साथ संग लोक से वायूक के द्वारा भी पूछ लिया गया कि किसी भी देश में पाय जाने वाली प्राकृतिक शंपदा अब प्राकृतिक शंपदाकर्थ यहां पर किसे है तो यहां पर प्राकृतिक संपदाकर्थ खनिस संसादनों से है पूछा गया कुशन ए है कि किसी भी देश की प्राकृतिक संपदा पर किसका अधिकार होता है राजसरकार का या फिर जिस राजसे इन खनिजों की प्राक्ति हो रही है उस राजसरकार का ठीक ना तो हमा को बता देते हैं एक खनिज संसाधन है इस पर अधिकार की अगर बात क साधनों पर अधिकार किसका होता है तो अधिकार दोनों का होता है पूरी बाद सुनिएगा तब ही समय मैंगा राज्य का भी और केंद्र का भी राज्य का भी अधिकार होता और केंद्र का भी अधिकार होता अब बात आती है कि कौन से खनिच ऐसे खनेज जो भारत के अब तटिये छित्रों से पाए जाएंगे उन अब तटिये छित्रों के खनेज पर किंदर सरकारी का अधिकार होता है अब तटिये छित्र का मतलब है जो तटवर्ती छित्रों से खनेज पाए जाएंगे तटवर्ती छेत्रों से पाए जाने वाले खनिजों पर केंद सरकार का अधिकार होता है अगर हम बात करें केंद सरकार की तो केंद सरकार अब तटिये खनिज अब तटिये खनिज ठीक न? अब तटिये खनिज पर अधिकार होता है इनका और यदि किसी राज से खनिज मिल रहा है राज बुद तट के किनारे नहीं है तटवर्द छित्म नहीं है तो उन पर राज सरकार का हुआ राज के राज के सीमा के अंदर राज की सीमा के अंदर राज के सीमा के अंदर जो भी खनिज पाए जाएंगे टेया उनपर रज सरकार का और अगर अगर आप यह भी कह सकते हैं कि सर याँ तर्टी च्ळित उसको नाम दे दिया गया अगर हम भारत के अनन-ार्थिक MIJ बात करें याँ बोलते हैं तो भारत का यहां पर एक सहरें च जो समुद्री दूरी है इस पर भारत देश का अधिकार है भारत देश का अधिकार है ठीक ना कोई भी देश होगा उस देश की आधार रेखा या उस देश का कोई एक ऐसा सहर होगा जहां से 24 नोटिका मील तक के समुद्री छेतर पर उस देश का अधिकार होगा वापर जो भ ये खनिजों पर अपना दिकार पेश करेगी और राजी सरकार जिस राजी में वो खनिज मिल रहे होंगे उन्हें राज जोसी ठीक ना अब देखिएगा नेक्स्ट पेज ले लेते हैं अगर हम खनिज संसादलों की बात करें तो खनिज तीन परकार के बताएगा है खनिज का अगर हम बरगी करण करते हैं खनिज का वरगी करण अगर इन खनिजों का वरगी करण आप करते हैं खनिजों का वरगी करण तो तीन परकार के खनिज एक धात्विक खनिज धात्विक खनिच ऐसे खनिचों को कहेंगे हम जिन से हमें धात्व की प्राप्ति होगी दूसरा अधात्विक खनिच और उसके बाद इधन खनिच उसके बाद कौन से खनिच हो जाएंगे उसके बाद हो जाएंगे इधन खनिच ठीक ना, अगर आम इन दोनों खनेजों की बात करते हैं, धात्वे खनेज, आधात्वे खनेज और इधन खनेज, तो आधात्वे खनेज और इधन खनेज जो होते हैं, आपको याद रखना है, आउसादी चटानों से प्राप्त होते हैं, आउसादी चटान से क्या होते हैं, तो से इनकी कहां से प्राप्थी होते है, तो इनकी प्राप्थी होती है, उसाथ चंटान, की बात करते हैं कि कि से होती है । इतने बात होगी कृलिए, ठक न, नामसे इधन खनेच, के अंतरगत हम petroleum, koila और प्राकृतिक gas को सामिल करेंगे उसके बाद आडविक उर्जा को हम भी इसी में भी सामिल करेंगे आडविक उर्जा या परमाणडविक उर्जा वो हम इधन खनेज में ही उपयो करेंगे जैसे संग مरबर है जैसे चूना पत्थर है जैसे जिपसम है तो आँपकी आडविक खनेजो जाएंगे अभी हम एक EGX से आपको सब पढ़ाएंगे और आडविक खनेजों की बात की जाए बैसे खने जिनमें धाडविक उंस पाय जाएं जैसे लुआ है जैसे सोना है जैसे चांदी है अब बात करते हैं इसको पढ़ते हैं आज यहां से प्रारब करते हैं ईधनखनिश की बात करें तो इधनखनिश को हम तीन भागू में बाट लेते हैं पहला कोयला दूसरा पेट्रॉलियम कोईला पेट्रॉलियम और उसके बाद क्या हो जाएगा प्राकर्तिक गैस और क्या हो जाएगा प्राकर्तिक गैस कोईला पेट्रॉलियम और प्राकर्तिक गैस अब यहां से देखेगा लोग से वायोग ने कुश्चन पूछ लिया इधन खनिजों में सबसे अधिक मूले का खनिज कौन है सबसे अधिक मूले का खनिज कर यहां पर क्या है तो यहां पर सरवाधिक मूले की खनिज का मतलब यह है कि वह कौन सा खनिज इधन खनिजों में जिससे सरवाधिक मात्रा में आई की प्राप्ति होती है तो कौन सा है कोईला की भंडार भारत में बहुत जानदा है ठीक ना तो अगर पूछा जाए तो मूल की दृष्टी से सबसे मात्पूर्ण खने जिन में कौन सा है तो मूल की दृष्टी से इन में सबसे जानदा खने जो है कोईला है और उत्पादन मूल की दृष्टी से किस मात करते हैं हम कोईला कोने चसक्ट कोईला जिसको हम इंगलिस में कुल कहते हैं इसे फराप्थ होता है कवेला और और होता है कि ऐसे प्राप्त होता है कि ऐसी चट्थान आवसादी चटान, ऐसी चटानों कहेंगे हम, जिनका निर्मार आगने चटान के तूटने फूटने, पिछला गर लेक्षर याद होगा तुमने बताया था, चटानों के तूटने फूटने की प्रिक्रिया को हम अपच्छे के नाम से जानते हैं, अपच्छे, ठीक रग, तो तूटने फूटने, आगने चटान के तूटने फूटने से आवसादी चटान बनती हैं, और आवसादी चटानों में जीवास में पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं, जीवास में जब सडगल जाते हैं, तो इनी से कोईला या प्राकृतिक गैस के हमें प्राप्ति हो जा अगर मैं बात करूँ कि भारत में सरवादिक आउसादी चटाने कहां पाए जाएगी तो भारत में सरवादिक आउसादी चटाने जो है वो नदी घाटी में पाए जाती है और आउसादी चटाने नदी घाटी में पाए जाती है इसलिए इनको तल छटी चटान के नाम से भी तो नदी घाटी में सरवाधिक पाए जाती है आवसादी चटान नदी घाटी में सरवाधिक पाए जाती है तो नदी घाटी से ही सरवाधिक मात्रा में कोईला की प्राप्ती हो जाएगी किसकी नदी घाटी से हमें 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 प्राप्ती ह होता है आप से प्रिष्ण पूछेगा वह और अगर प्रिष्ण के प्रिक्रति की बात करते हैं हम तो प्रिष्ण लोग से बायोग अपना पैटर्न चेंज कर रहा है अगर आप दो वर्स का आप प्रिष्ण पत्र लेकर देखें 2018 और 2019 तो आप देखेंगे कि पहले क्या करता प्रिष्ण पूछ लेता था अब प्रिवेस के के कुश्चन नहीं पूछ ता इस बार कोईला चित्र से कुश्चन पूंचा गया था ठीक ना कथन कारण वाले प्रिष्ण पर जोड़ दिया जा रहा है आप जो को कथन दे देगा वह कि कोईला की प्राप्ती आउसाधी कोईला के प्राप्ती नदी घाटिएं से होती है यह कथन है और कारन देगा क्योंकि नदी की घाटि Yes अधिकांस मात्रा में आउसादी चटा ने पाई जाती बिल्कुल है अब बात करते हैं कि नदी घाटी में आउसादी चटा ने दिक मात्रा में क्यों पाई जाती है तो समझ लीजिएगा आब बताइएगा मा लीजिएगा ये कोई नदी इस प्रकार प्रवायत हो रही है और जब यह नदी इस प्रकार प्रवायत हो रही होगी तो इस नदी में जल होगा इस नदी में क्या होगा इस नदी में जल होगा लेकिन जल के साथ साथ इसमें रेत कंक रेत कंकड जीब जन्तू के आउशेस जीब जन्तू पाई जाएंगे जैसे मचली ये केकड़ा है कच्छुआ है मेडक है साथी साथ पेड़ पौधे भी पाई जाएगे कई बार आपने देखा होगा नदी में कोई पौधा है बैता हुगा चला जा रहा है तो नदी क्या करती इनको रेत कंकड जीब जन्तू या पेड़ पौधों को एक जगाए पर आकर इनका जमाँ कर देती है और धीरे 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 जब यह जमते रहेंगे यहां पर जमाँ होता रहेगा तो यहां पर किनका निर्माण हो जाएगा यहां पर निर्माण हो जाएगा आउसाद जीब जन्तु और परपादों को क्या करती है बहा कर लाती है इतनी बात हो गई आगे देखिएगा बस एक एक से समझते जाईएगा और यहां से आपको करना क्या है हमने आपको पहली बताया कि हमारे संस्थान में प्रारम्बिक परिक्षा अलग अलग अध्यापकों के मात्र संस्थान में बढ़ाई जाएगी और मुख परिक्षा के लिए अच्छे अच्छे टीचर वोला जाएगी और अच्छे परारम परिक्षा से भी और अच्छे तो आपको बेस अपना यहीं से बनाना है अब आली जीगा आप वह आपसे कोईला के आप के पूछेगा मैंस की मैं कोईले चित्रों को चिन्हत कीजिएगा तो कोईले चिन्नों को यही से सीखना प्रारम कीजिएगा तब अच्छा आंसर लिप पाएंगे ठीक ना? चलिएगा हम कोईले का बरगी करण करेंगे हम कोईला की या प्रकार देख लेते हैं बर्गी करन लिखे लीता है, कोईला का प्रकार अगर हम कोईले के प्रकार की बाद करें तो कोईला, चार प्रकार का होता है बाबू एक बस आप समझेगा, आपने ऐसा कही नहीं पढ़ा होगा यह में दावा दूंगा आपको, ठीक ना? ये बात का मैं प्रॉमिस करूँगा कि आपने ऐसा कहीं नहीं पड़ा होगा नए नए एकदम से फॉर्मूले दिये जाएंगा आपको बहुत अच्छी समा जाएगा एक होता है एंत्रासाइड कोईला मैं पूरा नाम लिख देता हूँ एंत्रासाइड कोईला बिटुमिनस या बिटुमिनस भी बोलते हैं बिटुमिनस कोईला उसके बाद लिगनाइट लिगनाइट कोईला लिगनाइट कोईला और लिगनाइट कोईला के बाद हो जाएगा आपका पीट कोईला यह बाबु चार परकार का कोईला होता है अब समझें अच्छे से आप जैसे जैसे यहां से यहां क्योड जाएंगे यहां से कहां क्योड जाएंगे आप एंथ्रासाइड से जैसे जैसे पीट कोईले क्योड जाएंगे कारवन की मात्रा में कम ही आती जाएगी कारवन की मात्रा कारवन की मात्रा में क्या आती जाएगी कारवन की मात्रा में कम ही आती जाएगी ठीक ना अगर हम देखें तो लगवा एंत्रासाइड में देखें मुझे एगजेक्ट आंकड़ा तो नहीं पता लेकिन हाँ same to same थोड़ा उसके आसपास का बता दूँगा यहाँ पर जो carbon की मात्रा होती है anthracide में वो लगभग 80-25 में प्रितिशत होती है bituminous में जो carbon की मात्रा होती है वो लगभग 50-65% होती है legnite की बात करें तो लगभग 30-40 प्रितिशत carbon होता है पीट कोईले में लगभग 25% क्या पाए जाता है 25% यहाँ पर carbon तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सबसे अधि carbon है उससे कम यहाँ पर उससे कम यहाँ पर उससे कम होँआ पर तो जैसे जैसे आप anthracide से पीट कोईले क्यों हो जाएंगे बैसे carbon की मात्रा में कमी आती जाएगी carbon की मात्रा में कमी आती जाएगी अगला समझेगा अगर carbon की मात्रा में कमी आएगी तो जोलन सिलता में भी कमी आएगी जोलन सिलता जोलन सिलता में कमी अब जोलन सिलता क्या होती है तो ज्वलन सिलता कर्थ होता है जलने की छमता उसकी जोतसना उसका प्रकास ठीक ना तो ज्वलन सिलता में कमी आएगी अगर ज्वलन सिलता में कमी आएगी तो धुआ की मात्रा में विरिध्धी होगी धुआ की मात्रा में क्या होगी धुआ की मात्रा में विरिध्य होगी इसको मैं आपको एक equation के माध्यम से समझाओंगा पहले आप एक काम कीजिएगा इसका एक skin control लीजिएगा फिर मैं आपको एक equation के माध्यम से इसको समझाता हूँ चलेगा देखीगा कारवन जो होता है कारवन की मात्रा का कारवन की मात्रा का सीधा समझ होता है जोलन सीलता से कारवन की मात्रा का सीधा समझ होता है जोलन सीलता से यानि जिस कोईले में जितना अधिक मात्रा में कारवन पाया जाएगा वह अच्छे प्रकार से उतनी अच्छी जोती के साथ उतनी अच्छी तिवर्ता के साथ उतनी जोलन सीलता होगी जलेगा उतनी और यदि ये अच्छे प्रकार से जलेगा कोई भी कोईला यदि अच्छे प्रकार से जलेगा तो सीधी सी बात उसमें धुआ बहुत कम निकलेगा उसमें धुआ की मात्रा क्या होनी चाहिए बहुत कम होनी चाहिए तो हमें याप लग सकते हैं कि इसका ज्वलन सीलता से सीधा संबंध होता है जबकि धुआ की मात्रा से विप्रीत संबंध होता है धुआ की मात्रा तो कारवन की मात्रा का ज्वलन सीलता से तो सीधा संबंध ह होता है जबकि जो उसमें से धुअ निकलता है उसsa इसका विप्री शंबन होता है अगर हम ऐंत्रासायट कोयुए उसकी मात्रों में देख हो जाएगी उसमें धुआ की मात्रा वाँ पर अधिक होगी यहां से एक पुष्ण पूचा गया आपके लोग से बायोग के द्वारा आपके चार प्रकार का कोईला होता है वो तो जान नहीं रहा है कि होगा है कौन सा कोईला है जिससे स्थारबाद एक मात्रा में धुआ की प्राप्ति होती, तो धुआ की प्राप्ति, यानि धुआ अधिक होगा, किसमें, जिसकी जुलन सीलता अधिक होगी, यानि जिसमें कारवन की मात्रा सबसे कम होगी, और कारवन की मात्रा सबसे कम किसमें, पिट कोईले में, ठीक ना, तो हो गया, आप इसको, इसकी बिछेट लीजेगे से चलेगा हम एक एक से इनई कोईले को पढ़ते हैं ठीक नहीं तो पहला हमारे पास एंथरा साइड तो हम एक एक से इनको पढ़ेंगे एंथरा साइड एंत्रासाइट कोईले के बारे हम दो बात हैं पहले ही जाने कि इसमें कार्बन की मात्रा देखोती है क्या होती है कार्बन की मात्रा देखोती है और दूसरी बात हमें जाने है कि इसकी जोलन सिल्टा देखोती है जोलन सिल्टा जोलन सिल्टा क्या होती है जोलन सीलता देखोती है तीसरी बात हम यह जाने कि अगर जोलन सीलता देखोती है तो धुआ की मात्रा इसमें क्या होती है धुआ की मात्रा कम पाई जाती है ठीक ना? अंगला जो अंगला पॉइंट चौथा यह जो एंतरासाइट कोईला है ये जब जलता है, तो नीली रोशनी के साथ जलता है, ठीक ना, तो जलने पर नीली रोशनी, ब्लू, लाइट, नीली रोशनी उत्पन्य करता है, नीली रोशनी क्या करता है, उत्पन्य करता है, जलने पर नीली रोशनी उत्पन्य करता है, आपको याद रखना, जलने पर क्य करता है नीली रोश्मी उत्पर ने करता है अब हम आगर बात करें कि जो एंत्रासाइट कोईला है मिलता कहां से तो भारत में बहुत कम मात्रा में पाये जाता है भारत में एंत्रासाइट कोईला बहुत कम मात्रा पाये जाता है या केबल जम्मु कस्मीराज में पाये जाता है जम्मु कस्मिराज में पाया जाता है ठीक ना चलिएगा जम्मु कस्मिराज में क्यों पाया जाएगा जम्मु कस्मिराज में क्यों पाया जाएगा तो हमने आपको पढ़ाया है कि कोईला वहां से मिलेगा जहां पर आउसादी चट्टाने हो आज जहां पर हमाले परबत है ज उरेशियन प्लेट और भारती प्लेट खंड इसे इक्छा दिकारी का हमारे यहां बैच चल रहा है और उसमें मैंने हिमालय पड़ा है साइद आप लोगों ने देखा होगा उसमें इस बात का जिक्र किया है ठीक ना भारती प्लेट और यूरेशियन प्लेट मा लिजेगा इं जनतूं के आउसे जिनको हम जीबास में कहते हैं जीबास में पाय जाते जीबास में पाय जाते तो यहां बीच में टैथिस सागर है जब इन प्लेटों का टकर हुआ तो टैथिस सागर का जो मलवा था वो उपर उड़ गया उसी को हमने हमाला दे दिया सोट सब्दों में त आउसाद था वहाँ पर जो मलवा था जिसको मलवा या आउसाद कहा रहे हैं तो उस आउसाद में जीब जनतूं के आउसेस निश्चेत रूप से पाए जा रहे होंगे और जीब जनतूं के आउसेस निश्चेत रूप से पाए जा रहे थे इसलिए वहाँ से हमें किसकी प्रा फ्रवली पर वतीय चेत्र दीसरा चाम हो झाइगा खुझा रखना है ये बात हैं आपको याद रखना ये आपका पहला कोला है एंत्रासाइट कोला ठीक ना चलीगा दूसरा प्रकार का कोला दिखते हैं बिटुमिन्स प्रकार का कोला बिटुमिन्स पैंचेंच कर लेते हैं दूसरा प्रकार का जो कोला होता है इसका नाम है बिटुमिन्स बिटुमिन्स कोईला अगर हम बिटुमिन्स कोईला की बात करें तो यह मैं बार बार नहीं लिखूंगा बातों को दूसरे सबसे अच्छा कोईला वाना गया है अंत्रासाइट के बाद अगर हम बात करते हैं बिटुमिन्स परकार के कोईले की तो यह कोईला भारत में सरवादिक मातरा में पाए जाता है बिटुमिन्स कोईला भारत में क्या है बिटुमिन्स कोईला भारत में सरवादिक मातरा में पाए जाता है तो बिटुमिन्स कोईला भारत में सरवादिक भंडार भारत में सर्वादिक भंडार इसी कोईला के है इसी कोईला के है यानि भारत में सर्वादिक मात्रा में या सबसे अदिक मात्रा में बिटुमिन्स प्रकार का कोईला ही पाया जाता है ठीक ना? चलिएगा बिटुमिन्स प्रकार का जो कोईला है मैंने आपको पढ़ाया है पिछला भी रू देख लीजिगा गोर्णवाना कालीन चटान से प्राप्ति भारत में लगवा अंठान में प्रितिस्षत यहीं कोला पाए जाता है दो प्रितिस्षत लेगनाइट पीट और एंतरसाइट में लाके अंठान में प्रिति ठीक ना अगर हम बात करें कि बिटुमिन्स प्रकार के कोले की तो बिटुमिन्स प्रकार का यह जो कोला है जारखंड जार्खन 36 गण, उलीशा राज्यों से अधिक मात्रा प्राप्त होता है, कहां से, जार्खन 36 गण, उलीशा राज, ये 3 राजματα जहां से चैंधा मात्रा प्राप्त होता है, साथी साथ इन नदी घाटियों से भी प्राप्त होता है नदी घाटी से नदी घाटी से प्राप्त होता है ठीक ना तो अभी मैं पढ़ाऊंगा इसको अभी मैं इसको पढ़ाऊंगा बस अभी मैं थोड़ा थोड़ा कुछ समझा रहा हूँ सि नदी घंटियों से क्या होतार प्रापति अब लोग से भायोग में हैए से कुश्चन पूछ लिया कौन कौन सी नदी घंटी है तो दामोदा नदी घाटी से इसकी प्रापति होती है दामोधर, दामोधा नदी घाटी से प्राप्ति होती है, सोण नदी घाटी से प्राप्ति होती है, सोण नदी घाटी, ठीक ना, महानदी घाटी से प्राप्ति होती है, महानदी घाटी से, ठीक ना, नर्मेदा नदी घाटी से प्राप्ति होती है, नर्मेदा, नर्मेदा नद गाट पसकी आपको याद रखना है तो आपसे कुछ पुछ पूचा गया लोगसे वायोग के दोरा की भारत में प्राकर का कोला है बिटुमिन्स तो नोई कहां से प्राप्त होता है हमाला परवत छेतर से के तर दीश्यक्थ जैसे आप लोगोंने धनबाद का नाम सुनाओगा मैं पर ठीक नहीं ना मीन ऑन पर नधारوت का को घंडर से लिए जाना energíaणद का alabha तो यहां से पाए जाता है प्रिष्ण पूछे जाते हैं इसके इसके नाम है लिगनाइट कोईला कौन सा कोईला है लिगनाइट कोईला अगर हम बात करें लिगनाइट कोईला तो लिगनाइट कोईले को भूरा कोईला के नाम से भी जाना जाता है भूरा कोईला अब भूरा इसे क्यों कहते हैं जलते वक्त या जलते समय अधिक मात्रा में धूँआ देता है जलते समय अधिक मात्रा में क्या देता है जलते समय अधिक मात्रा में धूँआ देता है और अधिक हमात्र में ध्वा देने के कारण ही, इसको गुरे रंक होता है, इसली को भूरा कोईला का आ जाता है, ठीक नाउ, मैं शुरुआत में इनी बात भूर गयाता है, यहां बता देता हूँ, कोईला को कालसोना की संग्य दी जाती है, बलग गोल्ड बोला जाता है, कालस डूर आउसाधी चत्टानों से पाई जाता है अगर अगर भणडार की बात करें तो लिगनाइट को लेका जो सरवादिक भंडार है, लिगनाइट कोईले का सरवादिक भंडार, तमिलनाडू रज में पाय जाता है, लिगनाइट कोईले का सरवादिक भंडार कहां पाय जाता है, तमिलनाडू में, तमिलनाडू में आपको दो जगाए याद रखना है, एका नाम है नवेली, या निवेली के नाम से भी जानते हैं दूसरा नाम मुन्नार गुडी या मन्नार गुडी मुन्नार गुडी मुन्नार गुडी बोलते हैं इसको मन्नार गुडी मननार गुडि नीवली यह नवेली भी बोलते हैं और दूसरा है मननार गुडि ठीक ना तमिलाडू में सलेम लो इसपास संयंतर केंदर है तो लो इसपास संयंतर केंदर को जो इधन की प्राप्ति होती है कोला की प्राप्ति होती है वो यहीं पर मनार गुड़ी और नवेली से प्राप्ति होती है ठीक ना चाहिए इसको नवेली और नेवली ठीक ना दो नाम से जा तो उध्धोग दो चीजों पर सबसे जांदा डिफेंड करते हैं पहला कच्छे माल की समीपता जहाँ पर कच्छे माल जल्दी से प्रैप्त हो जाए वहां पर उध्धोग लगाते हैं या बाजार की सुगमता बाजार जहाँ पर कच्छे माल से हम product प्रोडक्ट का निर्मान करेंगे और उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए हमारे पास बाजार होना चाहिए जितने पास में बाजार होगा उतना अच्छा फायद रहेगा और आर बात करने कोईला तो कोईला का सरबाद्य को पेव लोह इस पास सन्यंत्रों में किया जाता है ल लोहा के सामन ने में ठिकना चलिएगा इसको लेइस एक को आते हैं का बात करते हैं तो सबसे घटिया को इन इसे घटिया या निमने प्रकार का कोईला घटिया या निमने प्रकार का कोईला सबसे घटिया या निमने प्रकार का कोईला इसको याद रखना को जलते समय सरवादिक मात्रा में जलते समय सरवादिक मात्रा में धूँआ देता है यह बात आपको या रखने है जलते समय सरबाद एक मात्रा में क्या देता है तो जलते समय सरबाद एक मात्रा में धूँआ देता है इस बात को आपको या रखना ठीक ना अगर हम बात करें प्राप्ति इस थलकी तो दल दल छेतरों से इसकी प्राप्ति होती है दल दली दल दली छेतरों से प्राप्ति है दल दली छेतरों से क्या होती है इसकी दल दली छेतरों से इसकी प्राप्ति होती है ठीक ना बस इसके बारे में कुछ नहीं है तो इतना ही आपको समझना है इतना ही आपको समझना है पढ़ेंगे पहले बात क्युंकि वह भारत में सरवातिक मात्राम पाई जाता है और प्रिश्नफ पोहना पंचे लेता है तो हम लोग एक-एक से पढ़ेंगे bitumens या गोंडवाना कालीन कोईला चित bitumens या गोंडवाना bitumens या गोंडवाना कालीन कोईला चित कोईला चित ठिक ना तो कई सारे मात पूर्ण कोईला चित रहें एक-एक स्यमीनी का अध्यान करेंगे तो सबसे पहले दामोदर दामोदर नदी घाटी कोईला चित सबसे पहले हम इस्यू पढ़ेंगे तो अगर हम बात करें दामोदर नदी घाटी कोईला चित तो दामोदर नदी से सरवाद एक मातरा में कोईला की प्राप्ति होती है यह हम पहले भी पढ़ा चुके पठार वाले छितर में ठीक ना और दामोदर नदी से सरवाद एक मातरा में कोईला की प्राप्ति होने के कारण दामोदर नदी के तुलना जर्मनी में बहने वाली रू रूर नदी कहते हैं ठीक ना दामोदन नदी से शर्वाधिक सर्वाधिक कोईला की प्राप्ति ठीक ना दूसरा भारत की रूर नदी के नाम से जाने जाता है भारत की रूर नदी कहा गया या कहा जाता है क्या कहा जाता है भारत की रूर नदी कहा जाता है अगर हम बात करें कि दामोदा नदी का सम्मंद कौन कौन से राज्जों से है तो दामोदा नदी का सम्मंद दो राज्जों से है मुखरूप से बहती तो तीन राज्जों है वैसे तो दामोदा नदी कोईला छितर जो है वो जहारखंड में एक जगाय है और जगाय का नाम है जरिया यहां से प्राप्ति होती है और पश्च मंगाल में बात करें तो पश्च मंगाल में एक जगाय है रानी गंज रानी गंजिसी प्राप्टी होती देखेगा एक कुशन पूचे जाते हैं जरिया किस के लिए जाना जाता है तो जरिया कोईला के लिए जाना जाता है और जरिया है कहां तो जहां से जरिया जहां से जर्खंड इतना तो याद ही हो जाएगा और रानी रानी कहां है रानी प्राप्ति होने के कारण सर्वादिक खनिच की प्राप्तिहोंने के कारण इसको क्या नाम दे दिया गया भारत का खनिच हिरदाय बोलते हैं जारखंड़ को पढ़ लेंगे ठीक ना चलेगा तो एक तो जघरिया और दूसरे जगए कौन सी ये तो दूसरे जगए रानिगंच पश्चमंगाल में रानिगंच के अलाबा दो तीन जगाए और हैं जहां पर लो इस पाद देखेगा अभी हम कि वह कोईला पढ़ रहा है लो इस पाद साहिय अंतर बगया ना पढ़ है वह तो बैटर होगा नहीं तो बहुत होच पहुच हो जाएगी ठिक ना तो इतनी बात बस आप याद रखिए जब भी मैं आपको लोहा पढ़ाओंगा या लोहा से सम्मंद उद्धोग पढ़ाओंगा जब इन इस्थानों के नाम दोबारा से आएगे इन इस्थानों के नाम दोबारा से आएगे जैसे एक नाम सुना होगा आपने पश्यमंगाल में वरनपुर का नाम सुना होगा आपने पश्यमंगाल म इस पात उद्धोग और इस पात उद्धोग की स्थापना यहां पर इसली की गई क्योंकि इन छेत्रों एच जो छेत्र है वो रानी गंज के छेत्र के समीब है और यहां से कच्छे माल के रूप में या इधन के रूप में यहां से इनको किसकी प्राप्ति हो जाती थी यहां से इनको कोईला की प्राप्ति हो जाती थी ठीक ना चलेगा तो अभी आपको याद रखना है दामोदा नदी घाटी कोईला छेतर आपको दो राज याद रखना है जहारखंड में कहां से जहरिया से और पश्चमंगाल में क से तो पॉष्चमंगाल में आपकी रानी गंजी से पाइम से तो पॉष्चमंगाल में रानी गंजी से इसकी प्रापती होती थिक न चली गा अंगला देखते हैं सोन नदी घाटी छिप्र ठीक न अंगला है मारा सोनcesso सोन नदी घाटी छेतर से प्राप्त होता है तो सबसे पहले अगर हम बात करें सोन नदी के राज्य की बात करें किन किन राज्यों से संबने तो सोन नदी देखा जाए तो मद्रदेश के अमरकंटक पठार से निकलती है और अमरकंटक से निकलने के बाद थोड़ी सी उत्तर प की बात कराएं कि सम्मंदित राज कौन कौन से हैं तो इससे सम्मंदित एक राज मदप्रदेश इससे सम्मंदित एक राज हो गया आपका उत्तर प्रदेश और इससे सम्मंदित एक राज हो गया आपका कौन सा बिहार ठीक ना इससे सम्मंदित एक राज हमारा पठाट से निकलती है इसलिए हम मद्परदेश के साथ साथ किसका नाम लिख लेते हैं मद्परदेश के साथ साथ हम 36 गण को भी सांगर कर लेते हैं ठीक ना अब अंगला समझेगा मद्परदेश में एक जगा है जिसका नाम है सिंगरॉली मद्परदेश में ठीक ना तो यहा एक जगाय है, रीवा के पास है सीधी, सीधी और सहडौल, दो जगाय और है, तो सिंगरौली, सिंगरौली के बाद सीधी नामक इस्थान से प्राप्ति होती है, और सीधी के बाद सहडौल नामक इस्थान से प्राप्ति होती है, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें, चटी तो 36 गड़ में एक जगा है जिसका नाम है कोरवा और राउल केला इन छेतरों से प्राप्त होती है उत्तर प्रदेश में ओबरा या ओबारा ताप बिध्धुत केंद्र को सो नदी घाटी से ही किसकी प्राप्ती होती है सो नदी घाटी के छेतर से ही कोईला की प्राप्ती होती है किसकी प्राप्ती होती है कोईला की प्राप्ती होती है इस बात को आपको याद रखना है सिंग रॉली, सीधी, सैडॉल राउल केला और एक कॉंसर सहर बता है आपको कोरबा ठीक ना, एक सहर है सो नदी घाटी के छितर में सामल हो जाते हैं आला देखिएगा इसके बाद अगर अंगली बात करते हैं नर्मदा नदी घाटी छितर ठीक ना ठीक ना एसे, तो इसकी जो नदी घाटी है इस नदी घाटी से भी हमें कोईला की क्या हो जाती है कोईला की प्राप्ति हो जाती है इसका एक बड़ा महात्रपूर्ण मद्य परदेश में सोहरंग पूर सोहरंग पूर एक जगा है, सोहरंग पूर सोरंगपुर नामक्रिस्थान से किसकी प्राप्ति उती है कोला की प्राप्ति उती है नर्मदार नदी घाटी के छेतर में इस तेतर ठीक ना चलेगा एक और नदी घाटी छेतर है आपका गोदावरी नदी घाटी छेतर गोदावरी नदी घाटी छेतर तो गोदवरी नदि घाटी छितर में आंद्रप्रदेश में एक बड़ा मात्पूर्ट सहर है यह चैहर आपको यहां रखना है कलफ्यूजण ना हो यहां पर मध्यप्रदेश में सिंहराओली है और अंद प्रदिस में जो है यहां पर सिंग रहनी है ठीक ना सिंग रॉली और सिंग रहनी ए दो छेतर हैं जहां से पड़यार्थ मात्रा में किसकी प्राप्ति होती है जहां से पड़यार्थ मात्रा में हमें कोईला की प्राप्ति हो जाती है किसकी प्राप्ति हो जाती है धावरी नदी घाटि के छेतर में और क्सराज राज में theoret चली गए इतना हो गया अब सीर्स राज आ तो सीड सराज पर्ण आप पहला सीरसराज पूछेगा आपसे कोईला उत्पादक कोईला उत्पादक सीरसराज पूछ लेगा और दूसरा सीरसराज पूछ लेगा कोईला भंडारक कहां से कोईले का उत्पादना दिखो रहा हुआ कहां से कोईले का कहां पर भंडारा दिखे इस परिकार से वो आपसे पूछेगा अगर कोईला उत्पादक से इस राज्यों की बात करते हैं तो सबसे जान्दा चटीस गण से उत्पादन हो रहा है वरतमान में चटीस गण के बाद उलीसा से उत्पादन हो रहा है और उडिशा के बाद कहा से उत्पादन हो रहा है सॉरी, 36 गड़ 36 गड़ के बाद जारखंड से 36 गड़ 36 गड़ के बाद उत्पादन हो रहा है जारखंड से और जारखंड के बाद उडिशा से देखिएगा यह आंकड़ा बदल जाता है एक आकडा मैं ज़ाते है बदल जाता है एक आकड़ा मेरे इसको टाइम ली देखते रहाने चाहिए अगर तो आपको समझना है टो आपको करते हैं किस कंई बॉन इकी बात करते हैं लेगनाइट लिगनाइट कोईला की बात करें तो अगर हम लिगनाइट कोईले की बात करते हैं तो दो सीर्स उत्पादक राज पूँचेगा आपसे सीर्स उत्पादक राज पूँचेगा और क्या पूँचेगा और आपसे सीर्स भंडारक राज पूँचेगा अगर यहां पर उत्पादक पूछ जाए तो तमिलनाडू गुजरात राजिस्थान तमिलनाडू में सबसे जानदा उत्पादन हो रहा है उसके बाद गुजरात उसके बाद राजिस्थान अब जानते हैं गुजरात राजिस्थान का उलेग प्राचिनकाल से मिलता है तो इस कारण से आज तमिलनाडू राजिस्थान तमिलनाडू गुजरात राजिस्थान तो यह क्या है उत्पादन है और भंडार की बात करें तो तमिलनाडू उसके बाद राजिस्थान के बाद राजिस्थान यह आकड़ देखिएगा चे जोता रहता है इसको देखना पड़ेगा आपको उसके बाद गुजरात ना तो यह आज हम लोगों कोईला चेत्र को पड़ा भारत के मात्मों खाने संसादरों में आज हम लोगों ने कोईला को देखा ठीक ना हमारे आँ सिविल सेवग सिविल सब्सरिज के सर्विस के जो बेसे सग है उनके द्वारा आलोक सर और रवी सर के कुसल मानुन अड़ेशन में 2020 के लिए प्रारंबि को हम आपको इस नंबर से अउगत करा देते हैं जो हमारा नंबर है यह हमारा नंबर रहा है डवल नायन वन एट ट्रपल जीरो फोर फाइफ फोर इस नंबर पर आपको वर्टसप के माध्यम से PCS इंट्री लिकर सेंड कर देना है एडविशन की सारी की पिरकिरिया आपको स मैनत करा दिया जाएगा ठीक ना यह प्रॉमिस रहा आप जिस प्रकार हम लोग मैनत करेंगे उसी प्रकार रदी आप भी मैनत करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिल जाएगे ठीक ना चलिए इनी सब्दों के साब थैंक्यू